Hello, welcome student to techniyojan, myself Ajit Kumar. आज हम लोग इलेक्ट्रॉनिक्स का, ठीक है, Electronics Paper 2 का इंपॉर्टेंस देखने वाले students of all chapters, paper 2 का इंपॉर्टेंस ऑफ ऑल चैप्टर्स, ठीक है। तो चैप्टर वाइज हम लोग यहाँ पे देखेंगे। अभी सबसे पहला जो है वो नंबर सिस्टम है, ठीक है। ये जो चैप्टर है आपका स्टूडेंट्स 7 टू 8 मार्क्स कैरी करता है ये, ये चैप्टर, ठीक है, आपके 50 मार्क्स टोटल में से, without option I would say eight to, seven to eight marks का कवर अप करता है। और एक बात, लास्ट में मैं आपको वीडियो के, uh, जो भी एसेंस है एकदम ही, मतलब, uh, सिर्फ 2-3 क्वेश्चंस जो रहता है, अगर आपको कुछ भी नहीं हो रहा है पढ़ के तो 2-3 क्वेश्चन तो भी करके जाओ, वो वाला भी मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है, वो जरा ध्यान से आप लोग सुनना। एंड, uh, और जो एमसीक्यूज है ना, जैसे कि बाय डिफॉल्ट मैं आप लोग को बोलते रहता हूँ, एमसीक्यूज आपको सभी करने चाहिए, ठीक है। All MCQ you should do of your text book, hardly 10 से 12 एमसीक्यूज रहते हैं या <clears throat> 7 से 8 एमसीक्यूज रहते हैं आपको, तो सब करनी चाहिए। फिर भी मैं यहाँ पे बता देता हूँ कुछ कुछ, ठीक है। तो विल स्टार्ट ओवर हियर। देखो, अ, पहले तो नंबर सिस्टम में कन्वर्जन्स वाले आते हैं, ठीक है, binary to octal, octal to binary, decimal to binary, binary to decimal, hexadecimal conversion, ये सब आता ही है। तो ये बाय डिफॉल्ट आप लोग को प्रैक्टिस करना है, आपको गारंटीड आएगा तो वो प्रैक्टिस करोगे तो बेटर है आपको, नहीं तो आपको 3 मार्क वाले में भी पूछ सकता है, ठीक है, इसके लिए। सो ये हो गया। देन, uh, ओवर हियर, uh, हाँ, टूज कॉम्प्लीमेंट के एक, uh, ऊपर क्वेश्चन एक पूछता है, ठीक है, तो ये एक देख लेना आप लोग कैसे भी करके। फिर उसके बाद, um, फिर, uh, ये भी एक, uh, इक्विवेलेंट कोड पूछते हैं इन लोग, तो ये देखो, ये करना है तो करो, नहीं तो रहने दो, ठीक है, इट्स ओके, बट करना चाहिए आपने वो वाला भी। फिर एक ऐसा क्वेश्चन कुछ देखो, स्टार्ट कर देते हैं हम लोग यहाँ पे। फिर बीसीडी ये वाला एनकोडिंग, वंस टूज कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, ये सब तो आपको करने ही है बेसिकली, ठीक है। फिर ये यहाँ पे देखो कन्वर्जेंस, ठीक है, convergence, hexadecimal to decimal, decimal to hexadecimal, binary to decimal, ठीक है, ये सब तो ऐसे वाले क्वेश्चंस आपको करने हैं, राइट। आफ्टर दैट, आफ्टर दैट यहाँ पे देखो टूज कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, टूज कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करने के लिए जैसे मैंने बताया। फिर डबल डैबल मेथड, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये एक देख लेना एक बार। फिर subtraction of binary number using ones and twos complement, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये भी पूछ सकते हैं उन लोग। फिर से वही कन्वर्जन देखो, decimal to binary, binary to decimal, जैसे कि मैंने आपको बताया ही था, ठीक है। कन्वर्जन पे क्वेश्चंस आते ही हैं, तो कैसे भी आ सकते हैं, 3 मार्क वाले में भी आ सकता है, एमसीक्यूज में भी आपको आ सकता है, फिलिंग द ब्लैंक्स में, ठीक है। तो यू शुड have a practice of solving this, ठीक है। अगर ये आपका है तो ही आपको ये सेवन टू एट में से मैं तो बोलता हूँ तीन मार्क्स आपका पक्का हो सकता है। एक मार्क एमसीक्यू से, फिर एक और सब क्वेश्चंस करके दो क्वेश्चन कंबाइन करके अगर तीन मार्क वाले में चार मार्क वाले में पूछा रहेगा तो आप लोग को बेटर पड़ेगा वो, ठीक है। So three marks, right, you have to convert it to three marks, right. तो कम से कम थ्री मार्क्स तो होगा अगर आप लोग वो वाले सम्स वाले टाइप के करते हो तो, ठीक है। सो, बाद में इसमें तो ज़्यादा थियोरेटिकल है नहीं, सिर्फ कन्वर्जन ही है। फिर देखो यहाँ पे सब्सट्रैक्ट किया, परफॉर्म किया, ठीक है। <clears throat> फिर explain binary to decimal conversion, ये वाले, ठीक है। फिर बाइनरी, uh, ये सब ठीक है जो भी है, बट ये वाला देखो कन्वर्जन मैंने जो बताया था ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, राइट। सो इतना क्वेश्चन इसमें सिर्फ कन्वर्जन वाला करो, मैं एक ही क्वेश्चन इसमें बोलूंगा आपको, दो या तीन क्वेश्चंस पकड़ के चलो कन्वर्जन्स, ठीक है। सिर्फ कन्वर्जन्स आप देख के लो तो भी बहुत हो गया। Basically one two complement find out करना, फिर कन्वर्जेंस, बस इतना करो ये चैप्टर में बहुत है, ठीक है। अभी लॉजिक गेट्स पे आ जाते हैं स्टूडेंट्स। लॉजिक गेट्स भी आपका जो है वो सेवन टू एट मार्क्स का है, राइट। लॉजिक गेट्स भी it is of seven to eight marks. Now we'll see over here important as usual, as I would previously also said that for MCQs you have to prepare all, then also I am giving one or two ये वाले full adder, XOR, output NOR gate का कब हाई रहता है वो सब, बूलियन अलजेब्रा, फिर आउटपुट ऑफ नैंड गेट कब जीरो रहेगा तो क्या आता है वो सब, फिर इन डैश गेट और एक यूनिवर्सल गेट का भी एक क्वेश्चन रहता है, ठीक है, वो भी देख लेना आप लोग, ठीक है। यही है कि कौन सा गेट का इनपुट क्या रहने पे कौन सा आउटपुट आता है, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं three to five question, five marks questions के अंडर में, ठीक है। uh, या <clears throat> थ्री टू फोर मार्क्स का क्वेश्चन आई वुड से। तो यहाँ पे ये वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ये करना ही है कैसे भी करके। फिर ट्रूथ टेबल जो है ये तो वेरी इंपॉर्टेंट है, ट्रूथ टेबल, ठीक है, नॉट नॉर नैंड गेट के एंड गेट के जो है, ठीक है। फिर construction using NAND gate of these gates, right, construct, ये जो कंस्ट्रक्ट करते हैं ये वाला भी देख लेना एक बार। बट कुछ भी करके अगर नहीं हो रहा है तो कम से कम ये दो क्वेश्चन ये चैप्टर में से अगर कुछ भी नहीं पढ़ रहे हो तो ये दो क्वेश्चन तो पढ़ो भाई, ठीक है, मैं तो वही बोलूंगा, राइट। फिर एक्सप्लेन बेसिक गेट्स अगेन, ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार मैंने चैनल में भी करवाया हुआ है। फिर इवन ऑड पैरिटी चेक, हाँ, फिर ये वाला एक बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बोला तो बहुत, State and prove De Morgan's theorems, ठीक है, फर्स्ट सेकंड थ्योरम्स, ठीक है। अ, एक, अ, थ्योरम है, अ, मैं आपको एक्सप्लेन कर लूंगा ये सब, ठीक है। दो थ्योरम्स है इसके, अ, तो वो करना है आपको। State and proof De Morgan's theorems बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर difference between half adder full adder, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर, अ, गेट डिफरेंस, ठीक है, ये मत करो चाहिए तो। Draw circuit diagram of 4 bit adder subtractor, ठीक है, ये वाला एक बार देख लेना। बट हाँ देखो ये वाला देखो जो मैं बता रहा था, यूनिवर्सल बिल्डिंग ब्लॉक क्यों कहा जाता है नैंड गेट को और उसका कंस्ट्रक्शन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। देन, uh, प्रूफ करने के लिए आता है, राइट, ये सब, uh, ये वाले देख लेना डिमॉर्गन्स के हिसाब से। फिर, uh, ये वाला एक, uh, बुलियन एक्सप्रेशन जो है, फिर, uh, इन्वर्टर का एक देख लो चाहिए तो। फिर NOR gate as an, uh, universal building block, ठीक है, पर नैंड गेट सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस देना, नैंड गेट को सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस देना, जो नॉर और नैंड के हिसाब से जो यूनिवर्सल बिल्डिंग ब्लॉक बताया तो नैंड को थोड़ा ज़्यादा प्रेफरेंस देना, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है आई वुड से, बट, uh, करना कैसे। फिर से वही क्वेश्चन है, basic gate definition, symbols and truth tables, ठीक है, ये तो करना ही है आपको इसमें, ठीक है। तो इसमें कितने क्वेश्चंस हुए ये, अ, चैप्टर के एंड में बोले तो, अ, डिमॉर्गन वाला एक हो गया, ठीक है, डिमॉर्गन वाला एक हो गया, फिर बेसिक गेट्स, ठीक है, बेसिक गेट्स और एक यूनिवर्सल वाला NAND gate using universal, uh, sorry universal gate, uh, by, uh, why we are considering as a NAND gate as a universal, uh, building block, ये वाले, ठीक है, और एक बुलियन एक्सप्रेशन पे ये 3 से 4 क्वेश्चन कर लो, अगर नहीं हो रहा है तो ये 3 से 4 क्वेश्चन तो कर लो। पहले वाले में कन्वर्जन कर लेना कैसे भी करके, बस उतना तो करना, मैं ऐसा बताया आप लोग को, ठीक है। और इसमें कैसा है, इसमें डिमॉर्गन और ट्रूथ टेबल्स कैसे भी करके करो, ठीक है। स्टार्टिंग में एक क्वेश्चन था इधर, कौन सा था वो, हाँ हाफ एडर फुल एडर, बराबर, ये भूल गया मैं, हाफ एडर फुल एडर कैसे भी करके करना आप लोग को, ठीक है। इसमें सिर्फ ये 3 क्वेश्चन करो, एक ये डिमॉर्गन वाला, फिर एक, अ, हाफ एडर फुल एडर, ठीक है, फिर, अ, आपका बेसिक गेट्स वाले, ठीक है, बेसिक गेट्स जो है ना इधर जो थे, देखो ये वाला, ये वाला, ठीक है, ये जो बेसिक गेट्स वाला क्वेश्चन है, कैसे भी करके करना ही है ये आप लोग को, 3, और एक यूनिवर्सल वाला देख लेना, ठीक है। अभी आ जाते हैं ये चैप्टर पे, राइट। अ, ये चैप्टर आप लोग का, अ, ये थर्ड चैप्टर है सेमीकंडक्टर, ये कुछ अराउंड आप लोग को आएगा, अ, 5 से 6 मार्क का चैप्टर, ठीक है। सो यहाँ पे भी, अ, same, uh, all you have to, then TTL वाला एक देख लेना, फिर, अ, फिगर ऑफ मेरिट, अ, कैसे एक्सप्रेस करते हैं, कौन से टर्म में, वो देख लेना। फिर, अम, ठीक है, ये वाला एक देख लो, ये वाला एक देख लो, ऐसा देख लेना, ठीक है, सब देख लेना, बट ये ऐसे मैंने बताया यहाँ पे ऐसी एक।
फिर यहाँ पे sketch this TTL NAND gate, ठीक है, ये वाला एक बार देख लेना। ओके सो फाइन, हाँ फिर ये वाला एक देख लेना कैसे भी करके, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ डिजिटल आईसीज, ये क्वेश्चन देख लेना। फिर स्कीमेटिक्स और circuit of tri state TTL not gate, ये वाला एक देख लेना, ठीक है। फिर कंपेयर, uh, ये वाला एक देख लेना कैसे भी करके, सीमोज नॉर सर्किट वाला एक, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला। फिर सीमोज इन्वर्टर, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर टीटीएल एंड सीमोज, ये वाला एक इंपॉर्टेंट है। Tri state TTL, major advantage, TSL, ठीक है। फिर लॉजिक फैमिलीज वाला एक क्वेश्चन देख लेना, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Then TTL NOR gate and its truth table, TTL not gate और एक नॉर गेट, ये दो टीटीएल का जो है वो करो। सीमोज वाला एक बार देख लेना, ठीक है, सीमोज इन्वर्टर और ये एसेंशियल फीचर्स। तो इसमें कितने हुआ, इसमें थोड़े ज्यादा क्वेश्चंस होते हैं, छह से सात, तो कुछ भी करके टीटीएल सीमोज वाला एक कंपैरिजन वो करोगे तो सिंगल ऐसा कुछ पूछा तो उसके बाद पॉइंट्स बता दोगे तो भी हो जाएगा। ये सब एक्सप्लेन कर दूंगा मैं चाहिए तो रिवीजन लेक्चर में, ठीक है। तो ऐसा है। और बस कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ डिजिटल आईसीज, ये थोड़े क्वेश्चंस देख लेना आप लोग। तो इसमें यही तीन से चार क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट कैसे भी करके कर लेना। अभी कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट्स, ये कुछ आपको है दस मार्क्स का, ठीक है। ये वाला और इसके बाद वाला जो चैप्टर है वो आपको इलेक्ट्रॉनिक काउंटर्स करके वो आपको दस मार्क का है, ठीक है। तो बेसिकली let I check, yes ये दस मार्क के हैं, ठीक है, ये दस मार्क का है। देन इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक काउंटर्स भी दस मार्क का इसके बाद का, ठीक है। तो ये वाला देख लेना, इसमें मल्टीप्लेक्सर वन टू ये वाला, ये वाला देख लेना, ठीक है। देन uh, हाँ, इसमें तो सबसे इम्पोर्टेंट भाई मल्टीप्लेक्सर डी मल्टीप्लेक्सर कैसा भी करके करना ही है आप लोग को, ठीक है। मल्टीप्लेक्सर हो गया, रिक्वायरमेंट्स हो गया उसके, फिर से NEET level four to one multiplexer, ठीक है। फिर sixteen to one, one to sixteen वो वाले पूछ सकते हैं आपको, ठीक है। तो बेसिकली ये वाला तो देख के जाओ कम से कम, फोर टू वन वाला देखो अपने आप, बाकी के कर लोगे आप लोग इनपुट आउटपुट के हिसाब से, ठीक है। फिर difference between mux and demux एकदम ही इंपॉर्टेंट लिख के लो, ये कैसे भी करके करोगे तो बाकी के जो क्वेश्चंस पूछेंगे उसमें आप लोग को मदद हो जाएगा, ठीक है। फिर ये हो गया, ऑब्टेन हो गया, डी मल्टीप्लेक्सर भी जैसे कि मैंने बताया मक्स एंड डी मक्स दोनों भी करना है आप लोग को, और उसका कंपैरिजन कैसे भी करके करना है। ये चैप्टर में तो कुछ भी नहीं किया तो ये दो क्वेश्चन तो करना ही है आप लोग को, ठीक है। फिर एक बीसीडी वाला, ये वाला एक to BCD to decimal decoder, ये वाला एक इम्पोर्टेंट है, आ, ये वाला देख लेना एक। उसके बाद ठीक है ठीक है, हाँ ये सब है, ऐसे एक बार सम्स वगैरह देख लेना आप लोग, फिर डिकोडर एक बार देख लेना, ठीक है। बट हाँ बस इतना देखो आप लोग, ठीक है, तो भी ठीक है। बट इसमें कुछ भी करके दो क्वेश्चंस कैसे भी करके करने ही है, अगर आप लोग कुछ भी नहीं कर पा रहे हो तो मक्स और डीमक्स और उसका डिफरेंस, ठीक है, मक्स और डीमक्स मतलब मक्स के बारे में पूरा, जैसे कि मक्स क्या होता है, मल्टीप्लेक्सर क्या होता है, और four is to one multiplexers एक लॉजिक डायग्राम बनाना है और उसका ट्रूथ टेबल वर्किंग वगैरह एक्सप्लेन करना है। वैसे ही डीमक्स का भी एक डिजाइन करना है, वन इज टू फोर, ये फोर इज टू वन, ये वन इज टू फोर उल्टा, ठीक है, क्योंकि डी हो रहा है इधर, ठीक है, उल्टा उसका, तो using gates and explain the truth table, ठीक है। ये वाला एक क्वेश्चन कैसे भी करके मक्स के ऊपर और डी मक्स के ऊपर, ये दो क्वेश्चन कैसे भी करके करो, फिर अपने आप कंपैरिजन तो अपने आप ही आ जाएगा, ये वाला अपने आप आ जाएगा। फिर एक बीसीडी एनकोडर वाला वर्किंग जो है, बीसीडी टू डेसिमल एनकोडर वाला और डेसिमल टू बीसीडी एनकोडर, एक बीसीडी टू डेसिमल और डेसिमल टू बीसीडी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाला भी, ठीक है, ये वाला भी करोगे तो बहुत ही अच्छा है। तो ये कुछ भी करके चार क्वेश्चंस कैसे भी करके करने हैं आपको, वाइस वर्सा, एक decimal to BCD encoder, BCD to decimal और एक मक्स टू डीमक्स, मक्स और डीमक्स वाला, ठीक है, इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में। तो ये चार क्वेश्चंस कैसे भी करो, बस हो गया इतना। फिर अभी आ जाएंगे हम इलेक्ट्रॉनिक काउंटर्स चैप्टर में। This is also carries ten marks that will add up to your total of fifty marks of paper two, right. तो यहाँ पे भी फिर से uh, ले लो आप, सेम uh, ऐसी मैं रैंडमली दे रहा हूँ, ठीक है, हाँ ये वाला भी एक फाइन, तो ऐसे देख लेना आप लोग रैंडमली सब देख लेना ऐसे, ठीक है। हम्म, ये वाला एक हो गया, ठीक है, ओके। हाँ इसमें अभी ये चैप्टर में फ्लिप फ्लॉप क्वेश्चन बहुत ही, जेके फ्लिप फ्लॉप, एसआर, ठीक है, ये सब बोलते हैं हम लोग उसको, बताता हूँ मैं आपको आगे जाके, बट ये फ्लिप फ्लॉप वाला एक बार देख लेना कैसे भी करके, ठीक है। R S flip flop using NAND gate, ये वाला एक देख लेना अच्छे से, ठीक है। फिर D flip flop, J K flip flop जो मैंने बताया था, ठीक है, तो डी, uh, कुछ भी करके इसमें जेके फ्लिप फ्लॉप करना है आपको, ठीक है। आर एस फ्लिप फ्लॉप कैसे भी करके करना ही है आप लोग को, ठीक है। इधर तक हो गया दो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट कैसे भी करके, फिर कंपैरिजन उसका करना है आपको। फिर आ, ये भी दिया four bit mod sixteen ripple counter वाला, फिर एक block diagram of decade mod ten counter वाला, ये वाला भी एक इंपॉर्टेंट है, देख लेना, ठीक है। और उसके बाद टी फ्लिप फ्लॉप भी एक इंपॉर्टेंट है, R S flip flop using NAND gates important है, एज ट्रिगरिंग भी इंपॉर्टेंट है, working of 4 bit down counter भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर write a note on this, then ring counter ये वाला, फिर uh, ये definitions, mode of counter, parallel counter, ripple counter, ये सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें से मैं वही बोलूँगा, लास्टली अगर बोलूँ कुछ भी करके इसमें से भी 3 क्वेश्चन करना है आपको, एक जेके फ्लिप फ्लॉप, एक आर एस फ्लिप फ्लॉप, ठीक है, एक टी फ्लिप फ्लॉप और एक आपका ये वाला, अम, आ, किधर गया वो, ठीक है, ये तो किया आपने इधर flip flop, flip flop and gates, हाँ flip flop using and gate, और फ्लिप फ्लॉप क्या होता है वो वाला, ठीक है। और ये वाला देख लेना टी फ्लॉप, हाँ ये तो बोला आर एस फ्लिप फ्लॉप, हाँ फिर मोड वाला देख लेना एक 16 डिकेड वाला, डिकोड वाला, ठीक है। और फिर बाकी भी है इम्पोर्टेंट, बट मैं यही बोलूँगा कि ज़्यादा अगर आपको टफ जा रहा है तो इतना तो करो कैसे भी करके, ठीक है। ये 3-4 क्वेश्चंस तो इसमें से भी करो। अभी analog to digital converter and digital to analog converter, ये चैप्टर, अभी ये चैप्टर में फिर से आ, वही बोलूँगा, this chapter carries your again 5 to 6 marks, ठीक है, 5 टू 6 मार्क्स कैरी करता है। तो देख लेते हैं ये वाला 5 मार्क्स आई वुड से, तो ये कन्वर्टर ये वाला एक देख लेना, ठीक है, 2 क्वेश्चंस हो गए। आ, फिर आ, ठीक है, इतना देखो, आ, सार वाला भी देख लेना एक बार, ठीक है। सो हो गया इतना। अभी वही क्वेश्चन सबसे important, digital to analog, analog to digital converter explain करना है, कैसे भी करके ये वाला क्वेश्चन करना ही है तुम लोग को, ठीक है। वर्किंग ऑफ दिस भी यू कैन डू इट, ठीक है। 4 बिट कन्वर्टर भी कर सकते हो आप लोग। फिर सक्सेसिव अप्रॉक्सीमेशन क्या होता है, working of successive approximation analog to digital, ये वाला एक बार देख लेना, ठीक है। फिर um, ये ठीक है, ये सब करने के जाओ तो सभी करना है, बोल दोगे, बोलोगे सर बोल रहे हो, ठीक है। फिर uh, ये वाला एक बार देख लेना, 4 बिट बाइनरी लैडर वाला, ठीक है, प्रिंसिपल और उसका वर्किंग। फिर साइमल्टेनियस ये वाला भी एक बार देख लेना डायग्राम और थोड़ा सा, ठीक है। बट इसमें फिर से वही बोलूंगा, इसमें कुछ भी करके कौन सा देखना है आपको, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्या है, जो चैप्टर के ऊपर मेन टॉपिक है डिजिटल टू एनालॉग और एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर, फिर successive approximation of analog to digital converter, फिर यहाँ पे एक ये दिस 4 बिट बाइनरी लैडर, ये कैसे भी करके करके जाओ आप लोग, ठीक है, ये चैप्टर में।
अभी लास्ट चैप्टर आ जाते हैं, ये फोर मार्क्स का चैप्टर है, ठीक है, फोर मार्क्स का चैप्टर है ये, right, small chapter it is. So कोई भी एक क्वेश्चन आ गया तो आ गया इसमें से। अभी इसमें क्या है, स्कैनर क्या है, एट बिट डेटा बस, फिर सिक्वेंशियल एक्सेस कौन सा है, फिर अल्ट्रा वायलेट क्या लेके यू मतलब where from it erasing, right, वो डिवाइस के नाम, फिर कंप्यूटर, ये तो आराम से हो जाना चाहिए आपका, ठीक है। इसमें बस एक ही क्वेश्चन आपको करना है, दैट इज दो क्वेश्चन ले लेते हैं, आ, चार मार्क का है ना, ज़्यादा सिर्फ डिजिटल कंप्यूटर, कंप्यूटर फंडामेंटल्स है तो कंप्यूटर क्या होता है उसका फंडामेंटल्स ही अपने को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। बस डिजिटल फंडामेंटल्स, डिजिटल कंप्यूटर का ब्लॉक डायग्राम, ठीक है। फिर list any four input and output devices, वही keyboard, monitor, keyboard as an input device, monitor as an output device, तो ऐसे आपको एक्सप्लेन करना है। फिर difference between mouse, keyboard, RAM, ROM, data bus, address bus, ये वाला जरा देख लेना, डेटा बस, एड्रेस बस और रैम एंड रोम कैसे भी करके देख के जाओ ये वाला, ठीक है। फिर एम आई सी आर क्या होता है, ये एम आई सी आर एक बार देख लेना, ऑप्टिकल स्कैनर भी देख लेना, ठीक है, डेफिनेशन मतलब उसका एक एक्सप्लेनेशन देख लेना आप लोग। फिर uh, कोई भी एक सेकेंडरी डिवाइस, ठीक है, स्टोरेज डिवाइस, ठीक है, जैसे कि यूएसबी डिवाइसेस हो गए, पेन ड्राइव्स या जो भी है, आ, <clears throat> ठीक है, तो वो हो गया। फिर state three secondary memories, read write, magnetic tape, ये ठीक है करो, नहीं तो नहीं। हाँ, पर ये वाला कैसे भी करना, बस पे है ना, data bus, address bus control, तो ये कैसे भी करके जाओ। फिर टिपिकल स्पेसिफिकेशंस ऑफ पीसी, ये भी करो। फिर मेमोरी ने कंप्यूटर क्या होता है, मेमोरी डिवाइसेस क्या लेते हैं, ये नॉर्मल है, सिंपल सा है। तो एक छोटा चैप्टर में सिर्फ इसका सिर्फ एक क्वेश्चन का बेसिक देख लो, पर ये अच्छे से टेक्निकली और आंसर के हिसाब से टेक्सचुअल आंसर हो तो कैसा भी होता है, ये एक अच्छे से इसमें होना चाहिए और इसमें ये वाला एक क्वेश्चन अच्छे से होना चाहिए, डिजिटल कंप्यूटर का ब्लॉक डायग्राम, बस। बाकी ये सब समझने वाली क्वेश्चंस है, इनपुट आउटपुट डिवाइस क्या है, रैम रोम क्या है, data bus, address bus, secondary storage devices, M I C R, optical scanner क्या होता है, ये तो डेली नीड, डेली चीज़ें हैं, ठीक है। तो ऐसा है क्वेश्चन, तो ये इसमें भी दो क्वेश्चन, तो ऐसा मैं तो बोलूँ तो ये आप लोग के कुछ छः सात चैप्टर में से अगर मैं दो तीन अगर क्वेश्चन भी दूँ तो बारह से पंद्रह क्वेश्चंस बनते हैं सिर्फ इसमें भी। पहले वाले में शायद से कुछ पंद्रह से अठारह बन रहे थे, इसमें बारह से पंद्रह ऐसा करके आप लोग within twenty five questions you can complete your electronics का पेपर, राइट। कम से कम एवरेज तो मार्क्स आ, आ ही जाएगा अगर अच्छे से आपने उतने क्वेश्चंस किए हैं और उसके आंसर्स आप लोग प्रॉपर लिख रहे हो, ठीक है, पढ़े हो प्रॉपर। तो कैसा है ना, जो क्वेश्चन यहाँ पे दे रहा हूँ उसमें का कुछ दूसरा टाइप का क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ सकते हैं, तो वही क्वेश्चन उसमें कवर अप हो जाएगा, ठीक है। तो उस हिसाब से इसमें से कुछ बारह पंद्रह, उसमें से कुछ पंद्रह अठारह क्वेश्चन है, तो ऐसे करके कर लोगे, ठीक है। मैंने दो पार्ट में वीडियो अपलोड किया हुआ है Electronics Paper 1 इंपॉर्टेंस का, तो इसका आप लोग ये मत करो, इसका एक रफ रिवीजन हम लोग लेंगे, ठीक है। जो जो इंपॉर्टेंट है उसको थोड़ा अच्छे से करेंगे, बाकी थोड़ा ऊपर ऊपर से करेंगे टाइम कम के कारण, ठीक है। तो आप लोग टेंशन मत लेना, इलेक्ट्रॉनिक्स आपका techniyojan चैनल पे कराया जाएगा, ठीक है। So till then all the best for your exams, remaining exams and board exams, and keep calm, stay safe and study hard, don't uh, take much tension, right? And subscribe the channel, like the video if you like it, and definitely share with your friends, students. We'll continue again the live sessions in your exam levels, right? Exams के दिन हम लोग अब ये सब स्टार्ट करेंगे लेक्चर्स रिवीजन के और कंप्लीट करा देंगे, ठीक है। Till then, thank you, have a good day.